सो गाइस, क्या आप लोग भी gb whatsapp का इस्तेमाल करते हैं और आप लोग भी अपने whatsapp की प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी की सेटिंग के बारे में बिल्कुल अच्छी तरीके से सीखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। यहाँ पर क्या इसके हिडन फीचर हैं वो भी आपको हम बताएंगे। तो सबसे पहले हम थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ पर हम एक्स्ट्रा सेटिंग में चलते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे कि हमारे सामने ये प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी की सेटिंग आ रही हैं। तो यहाँ पर हम आज की वीडियो में प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी की सेटिंग के बारे में बात करेंगे और आने वाली नेक्स्ट वीडियो में अदर सेटिंग के ऊपर वीडियो आएंगी, तो इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जैसे हम प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने काफ़ी सारी सेटिंग आ रही हैं। और इसके साथ अगर आप लोग gb whatsapp को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए देखिए आपको सिंपली हमारे टेलीग्राम चैनल पे आना है, यानी कि टेलीग्राम एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च करना है azad kushwaha और आपको ये चैनल मिल जाएगा। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद आप अपने whatsapp को ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए हम यहाँ पर प्राइवेसी एंड सेटिंग के बारे में बात कर रहे थे। तो यहाँ पर देखिए फ्रीज अलर्ट सीन दिख रही है, यानी कि अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो उसके बाद आप whatsapp पर जब भी ऑनलाइन आएंगे तो सामने वाले व्यक्ति को पता नहीं चलेगा कि आप whatsapp के ऊपर ऑनलाइन हैं। तो ये आपके बहुत ही सेटिंग काम आ सकती है। कुछ इस प्रकार से मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर लाइव। जैसा कि देख सकते हैं ये मेरा सेकंड नंबर है और इसको हम ओपन करते हैं और ये वाला मेरा नंबर है, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो इसकी लास्ट सीन है वो आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं, दो बज के तीन मिनट की दिख रही है, लेकिन whatsapp पे हम अभी भी ऑनलाइन थे। तो ये भी आप इस तरीके से देख सकते हैं। फिर आता है कॉन्टैक्ट का ऑप्शन। तो जैसे ही आप लोग कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको पांच ऑप्शन मिलते हैं, इनके बारे में भी आपको हम दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हाइड ब्लू टिक्स, यानी कि अगर आपको कोई भी व्यक्ति मैसेज भेजता है और आप उस मैसेज को देख लेते हैं तो सामने वाले व्यक्ति को कुछ ब्लू टिक लग जाएंगे, जो कि कुछ इस प्रकार से देखने के लिए मिलेंगे, जो कि मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। सॉरी, इसमें कोई ब्लू टिक ही नहीं है। तो यहाँ पर हम दिखाते हैं, ये देखिए, ये देखिए जिस तरह से यहाँ पर ब्लू टिक दिख रहा है ना, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर ब्लू टिक देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन अगर आप उसके बाद मैसेज देख लेंगे, अगर आपने हाइड ब्लू टिक को ऑन करके रखा है तो उसको पता नहीं चलेगा। फिर उसके बाद जो सेकंड ऑप्शन आता है हाइड सेकंड टिक, तो ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा काम है। जैसे कि आप जानते हैं कि यहाँ पर जो हाइड सेकंड टिक का ऑप्शन है, अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो आपको कोई भी व्यक्ति मैसेज भेजेगा तो उसके पास एक ही टिक लगेगा। कुछ इस प्रकार से मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर देखिए हम मैसेज भेजते हैं अपने आप को, यहाँ पर देखिए मैंने हाई का मैसेज भेजा और यहाँ पर एक ही टिक लगाया, लेकिन मैसेज हमारे ऊपर में आ जाएगा, जो कि हमारे whatsapp के अंदर आ चुका है। मैं अभी आपको बाद में दिखाऊंगा, पहले इनको समझा देता हूँ।
फिर उसके बाद आता है हाइड ब्लू माइक्रोफोन। तो इससे ये होता है कि अगर आपको कोई भी व्यक्ति अपनी आवाज़ में अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करके भेजता है तो आप उस आवाज़ को सुन लेते हैं तो उसको ब्लू टिक शो हो जाते हैं, लेकिन अगर आप सुन भी लेंगे तो उसको ब्लू टिक शो नहीं होंगे। हाइड टाइपिंग, हाइड रिकॉर्डिंग तो आप जानते हैं, इसके बारे में मेरे को बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ से हम बैक करते हैं, इन सेटिंग को हम ऑफ़ कर देते हैं। अब ऑफ़ करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हम बैक करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे ये मैसेज हमारा आ चुका है यहाँ पर, जो कि मैं अभी मैं दिखा रहा था सेकंड टिक वाला। अब यहाँ पर मैंने इसको देख लिया है और सेकंड टिक को ऑफ कर दिया है, तो यहाँ पर हमारा जो मैसेज है ये देखिए डबल टिक लग चुका है, हो कि नहीं। तो इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल करेंगे। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट फीचर की ओर, जो कि मैं आपको बताता हूँ प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का ही है। तो यहाँ पर देखिए ये सेम चीज़ आपका ग्रुप में काम करेगा और यही सेम चीज़ आपका ब्रॉडकास्ट में भी काम करेगा, ठीक है। और उसके साथ यहाँ पर कस्टम प्राइवेसी दिखती है, यानी कि आप किसी एक नंबर के लिए भी यहाँ पर प्राइवेसी लगा सकते हैं। ओके गाइस, फिर इसके बाद यहाँ पर दिखता है हु कैन कॉल मी, यानी कि कई बार ऐसा होता है कि आप अपनी सिम की आने वाली कॉल तो बंद कर देते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि हम व्हाट्सएप पर जब भी ऑनलाइन जाए तो सामने से कोई हमें कॉल ना करे या फिर कोई पर्टिकुलर बंदर फालतू का बंदा कॉल ना करे, तो आप इसको माई कॉन्टैक्ट भी सेट कर सकते हैं, आप इसको नोबडी भी कर सकते हैं। यही सेटिंग इसके अंदर दी गई है, तो आप इनको अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आता है डिसेबल फॉरवर्ड मैसेज। तो देखिए कई कोई व्यक्ति आपको मैसेज भेजता है, आप उस मैसेज को आगे भेजते हैं ना तो वो फॉरवर्ड हो जाता है, यानी कि आपने दूसरे के मैसेज को भेज दिया तो उसको पता चल जाता है। लेकिन अगर आप इसको ऑन करके भेजेंगे तो यही लगेगा कि वो मैसेज आपका ही था, आपने उसे फॉरवर्ड नहीं किया है। ओके, एंटी डिलीट मैसेज आप जानते हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति आपको मैसेज भेजता है और वो आपके देखने से पहले ही डिलीट कर देता है तो वहाँ पर आ जाता है डिलीट फॉर एवरीवन। तो यहाँ पर वो मैसेज आपके पास से डिलीट हो जाता है, लेकिन आपने इस ऑप्शन को ऑन करके रखा हुआ है एंटी डिलीट मैसेज को, तो वो मैसेज आपके पास रहेगा। ओके गाइस, चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, जो कि show after sorry show blue ticks after reply. तो इसको अगर आप ऑन करके रखते हैं तो कोई व्यक्ति आपको मैसेज भेजेगा तो आप उस मैसेज को देख लेंगे तो उसको पता नहीं चलेगा, लेकिन जब आप उसको रिप्लाई कर देंगे तब उसको ब्लू टिक शो हो जाएंगे। ओके गाइस, तो इसका भी आप अपने हिसाब से इस्तेमाल कर लीजिएगा। फिर आता है हाइड व्यू स्टेटस। तो देखिए कई बार ऐसा होता है कि आपके आपके गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड से किसी से भी लड़ाई हो जाती है उसके लिए, तो यहाँ पर आप चाहते हैं कि इसके स्टेटस को हम देख लें लेकिन सामने वाले को कानों कान खबर पता ना चले, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको ऑन कर सकते हैं, आप उसके स्टेटस को देखेंगे उसको पता नहीं चलेगा। फिर इसी तरह से आता है एंटी डिलीट स्टेटस, यानी कि अगर कोई भी स्टेटस लगाता है वो 24 घंटे से पहले डिलीट कर देता है फिर भी वो आपके पास शो करेगा। ओके गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, और आप अगर इसी तरह की और वीडियो चाहते हैं इसके व्हाट्सएप के हिडन फीचर के बारे में तो आप हमें नीचे कमेंट करते रहिएगा।